केजरीवाल। चलिए खबरों में बढ़ते हैं आगे और रुख करते हैं अगली खबर का सुरभि। तो देखिए फिलहाल अरविंद केजरीवाल ने जिस तरह से जो खबर हम आपको दे रहे थे, बता रहे थे कि उनकी मुश्किलें बढ़ती ही नजर आ रही है, लेकिन कहीं ना कहीं उम्मीद ये भी है कि जल्द उन्हें राहत मिल जाए।
तो वही देखिए, अब दूसरी तरफ महाराष्ट्र का अगर हम जिक्र करेंगे तो महाराष्ट्र के एमएलसी चुनाव में 9 सीटों पर NDA को बड़ी जीत मिली है और महाअघाड़ी को 2 सीटों से संतुष्ट होना पड़ा है। और ये खबर आप इंडियन एक्सप्रेस में देख पाएंगे। दरअसल जिस तरीके से यहाँ भी चुनाव हुए थे, महाराष्ट्र में विधान परिषद चुनाव में महायुति यानी कि NDA के सभी 9 उम्मीदवार चुनाव जीत गए हैं और NDA को यहाँ भी बहुमत हाथ लगी है, जबकि बीजेपी से पंकजा मुंडे, योगेश टिलेकर, परिणय फुके और अमित गोरखे, ncp से राजेश विटेकर, शिवाजी राव गर्जे, shivsena से कृपाल तुमाने और भावना गवली और कांग्रेस से प्रधान्य राजीव सातवां चुनाव जीत चुके हैं, जबकि कांग्रेस उम्मीदवार सातव को 26 वोट ही मिले हैं। वहीं shivsena उद्धव ठाकरे गुट के उम्मीदवार मिलिंद नावरेकर की भी जीत दर्ज हुई है और एक वोट अमान्य घोषित कर दिया गया है। इसलिए जीत के लिए जहां 22.76 का कोटा तय किया गया था और इसी के मद्देनजर जो बहुमत मिली, ये बहुमत पूरी तरीके से पूर्ण रूप से बीजेपी को मिली है। और Mahayuti bags 9 seats in MLC elections, ये जो आप हेडिंग देख रहे हैं, दरअसल इसी हेडिंग के तहत में पूरी खबर आप देख पाएंगे। और साथ ही इसका ये जिक्र किया गया है कि कैसे जब मुंबई में चुनाव हुए तो मुंबई में एमएलसीज को लेकर के चुनाव हो रहा था, लेकिन इसमें कांग्रेस को, जहां अपोजिशन की पार्टी की अगर हम बात करें तो उनको सिर्फ महज 2 ही सीटें मिली हैं, जबकि वहीं दूसरी ओर NDA की बात की जाए तो NDA को पूर्ण बहुमत इसमें भी देखने को मिली है।
बिल्कुल देखिए, और कई ऐसे उम्मीदवार जिनके नाम भी सुरभि ने आपको बताया उनकी जीत हुई है। कांग्रेस उम्मीदवार सातव को 26 वोट मिले हैं, वहीं shivsena उद्धव ठाकरे गुट के उम्मीदवार मिलिंद नार्वेकर की भी जीत हुई है। एक वोट अमान्य घोषित किया गया, जैसा कि पहले भी हमने आपको बताया। इसलिए जीत के लिए जो है 22.76 का कोटा जो है वो तय कर लिया गया है। और कहीं ना कहीं महाराष्ट्र में जिस तरह से जीत हुई है, एकनाथ शिंदे काफी ज्यादा एक्टिव नजर आ रहे हैं। देखिए इससे पहले आपको याद होगा सुरभि, महाराष्ट्र की राजनीति की अगर हम बात कर ले तो कहा जाता है बिहार की तरह ही महाराष्ट्र की राजनीति भी अब दिलचस्प इसलिए हो चुकी है क्योंकि इससे पहले जैसे तैसे महाराष्ट्र में बीजेपी ने जोड़ तोड़ की राजनीति कर उद्धव गुट को गिरा दिया और उसके बाद अपनी एक नई सरकार तैयार की। नई सरकार तैयार करने के साथ ही जब फ्लोर टेस्ट हुआ उस पर बहुमत भी उन्हें साबित करनी पड़ी और आपने देखा था किस तरह से तमाम विधायकों का हॉर्स ट्रेडिंग किया गया था ताकि सरकार इनकी बन सके। और इस बार आप कह सकते हैं कि जब इस बार के चुनाव थे तो इसको लेकर जो जान जो है वो हम कह सकते हैं कि मुश्किल में थी, चाहे वो shivsena हो चाहे वो बीजेपी हो, क्योंकि वही रणनीति दोबारा अपना पाना थोड़ा मुश्किल नजर आ रहा था।
बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप, क्योंकि खास तौर पर अगर देखिए बात की जाए जब शरद पवार गुट की आती है या अजित पवार गुट की आती है तो कैसे इनके बीच में मतभेद की स्थिति पैदा की गई, इन्हें तोड़ा गया। और उसके बाद से हालांकि यहां पर भी यह आरोप लगा था कि ऑपरेशन लोटस को अंजाम दिया जा रहा है बीजेपी की तरफ से, और उसके बाद अजित पवार खुद खुलकर के सामने आए थे। उन्होंने कहा था कि मैं अपनी मर्जी से बीजेपी का दामन थाम रहा हूं, क्योंकि जिस तरीके की भावना मैंने अपनी पार्टी से या शरद पवार जी से रखी थी वो पूरी संपन्न नहीं हो पाई और वो कहीं ना कहीं नाराजगी थी। और उन्होंने कहा था कि हालांकि वो अपने पर्सनल लेवल पर शरद पवार को हमेशा से उतना ही सम्मान देंगे, लेकिन अगर पार्टी की बात की जाए, पार्टी में क्योंकि अजित पवार को मौका नहीं मिल पाया, सुप्रिया सुले को शरद पवार ने जिस तरीके से बड़ी जिम्मेदारियां दी तो उन्हें कहीं ना कहीं इस बात को लेकर के जरूर अफसोस था, वो भावना उनके अंदर आई और बीजेपी ने उसी मौके का फायदा उठाया। और जो कहते हैं कि वोट की चोट देना, तो वो शरद पवार के साथ किया गया। सुप्रिया सुले को भी ये दिखाया गया कि कोई बात नहीं, आपकी जिम्मेदारी अगर बड़े तौर पर आपकी पार्टी में या आप ये कह लीजिए कि शरद पवार की तरफ से उनको सौंपी गई है, तो अजित पवार अपने आप में इतने सक्षम है कि अगर वो पाला बदलते भी हैं तो उनकी अहमियत उस पार्टी में बनी रहेगी। और इसी तर्ज पर उन्होंने पार्टी को तोड़ा और अपने साथ कई नेताओं को लेकर के साथ चले गए थे। तो ये हमेशा से हमने देखा है। और ये विधानसभा के जो चुनाव हुए थे उस दौरान भी हमने देखा था कि कैसे यहां भी जोड़ तोड़ की राजनीति की गई थी। और मुंबई में इस बार फिर से NDA को बहुमत मिली है, जबकि ऑपोजिशन ने कहा था कि NDA को इस बार बढ़त नहीं मिलेगी।
बिल्कुल, क्योंकि देखिए इस बार जब लोकसभा चुनाव थे तो आपने लोगों का रुझान देखा होगा, बहुत कम संख्या में लोग वोट डालने के लिए घर